नमस्कार, स्वागत है एक बार पुनः आप सभी छात्रों का BPSC Maker के एक और एपिसोड में। जैसा कि आप सभी जानते हैं, आपके बिहार के प्रतियोगी परीक्षाओं को लेकर यहाँ पर करंट अफेयर्स की क्लास चलती है, जिसमें बिहार राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय तीनों घटनाओं का संग्रह होता है। तो आज की इस वीडियो में 1 से 2 जुलाई 2023 से संबंधित बिहार करंट अफेयर्स और साथ ही राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं से करंट अफेयर्स के जितने भी प्रश्न बनेंगे वो सारे प्रश्नों की जानकारी हम यहाँ पर आपको विस्तार पूर्वक देंगे। ध्यान रखें, जो छात्र पहली बार इस श्रृंखला के वीडियो को देख रहे हैं, पहले आप इस वीडियो को देखिए। अगर आपको लगे कि इस वीडियो श्रृंखला से आपकी हेल्प हो सकती है तो इसका प्रीवियस पार्ट जो हमने चैनल पर अब तक अपलोड किया है आप लोग से जरूर देखिएगा। और इसके अतिरिक्त प्लेलिस्ट में आपको बिहार स्पेशल करंट अफेयर्स का मंथली संग्रह भी मिल जाएगा, तो आप लोग उसे भी जरूर देखिएगा। निश्चित तौर पर बिहार में 2023 में जितनी प्रतियोगी परीक्षाएं आयोजित होना है, इन सभी के लिए ये आपके लिए बहुत ज्यादा कारगर होगा। अब पिछले वीडियो में जो हमने आपसे तीन प्रश्न पूछा था, ये तीन प्रश्नों के तहत पहला प्रश्न था कि किस शहर के तर्ज पर राजधानी पटना में स्वच्छता सर्वेक्षण को लेकर मेरा शहर मेरी जवाबदेही अभियान चलाए जाने का निर्णय लिया गया है। इसके बारे में जानकारी देते हुए हमने आपको बताया था, इंदौर जो कि मध्य प्रदेश का एक शहर है, इसी के तर्ज पर पटना में मेरा शहर मेरी जवाबदेही अभियान चलाया जाएगा पटना नगर निगम के द्वारा। दूसरा प्रश्न हमने आपसे पूछा था कि हाल ही में क्रिकेट विश्व कप 2023 के लिए जीतेंगे हम अभियान की शुरुआत किनके द्वारा किया गया। दरअसल इसकी शुरुआत अभी हाल ही में अडानी ग्रुप द्वारा किया गया और इसे लॉन्च किया गया था कपिल देव के द्वारा, जो कि कपिल देव की अगुवाई में ही भारत ने उन्नीस सौ तिरासी में पहली बार वनडे अर्थात एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप का खिताब अपने नाम किया था। हालांकि इसके अतिरिक्त आप सभी जानते हैं कि वर्ष 2011 में महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में भारत ने एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप का खिताब अपने नाम किया था। ये सारी जानकारी हमने भी आपको बताया था। तीसरा पॉइंट हमारा या फिर तीसरा प्रश्न जो हमने आपसे पूछा था, ये प्रश्न था कि किस क्रिकेट टीम ने वनडे क्रिकेट के इतिहास में सुपर ओवर में अपने विपक्षी टीम के विरुद्ध सबसे बड़ा स्कोर बनाया है या फिर सबसे बड़ा टोटल बनाया है। दरअसल इसको लेकर हमने आपको जानकारी दिया था कि क्रिकेट विश्व कप 2023 को लेकर जो क्वालिफायर्स मुकाबला हो रहा है, तो इसी के तहत जो 18वां मुकाबला था ये नीदरलैंड और वेस्टइंडीज के बीच खेला गया, जिसमें मैच टाई हो गया, यानी कि मैच बराबरी का रहा और परिणाम स्वरूप सुपर ओवर खेला गया, जिसमें आपको ध्यान रखना कि नीदरलैंड ने सुपर ओवर में 30 रन का एक विशाल स्कोर खड़ा किया और जवाब में वेस्टइंडीज जैसी टीम को महज 8 रन पे ही समेट दिया, जो कि क्रिकेट के इतिहास में या फिर वनडे क्रिकेट के इतिहास में अब तक का ये सुपर ओवर में सबसे विशाल स्कोर है, जो कि नीदरलैंड ने अपने विपक्षी टीम वेस्टइंडीज के विरुद्ध ये बनाया था क्वालिफायर्स मुकाबला, जो कि क्रिकेट विश्व कप 2023 के लिए हो रहा है। तो इतनी सारी जानकारी यहाँ से ध्यान रखिए। हालांकि सारे प्रश्नों के बारे में हमने आपको विस्तार पूर्वक जानकारी दिया है। फिलहाल यहाँ पर अब हम आ चुके हैं पहले पहले प्रश्न पे। तो हमारा पहला प्रश्न है कि बिहार में किस स्थान पर मछली रिसर्च सेंटर का निर्माण होगा जहां पर मछुआरों को भी प्रशिक्षण दिया जाएगा।
तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा विकल्प नंबर ए, यानी कि मीठापुर पटना में भी हाल ही में जो घोषणा हुई, इस घोषणा के आधार पर यहाँ पर इसका निर्माण किया जाएगा। दरअसल कुछ विस्तृत जानकारी है, यहाँ पर बहुत सारे प्रश्नों के बारे में आपको जानकारी मिलेगा, तो बारीकी से सभी चीजों को पढ़िएगा और इसे अपनी कॉपी में जरूर नोट कीजिएगा। तो इसमें पहला पॉइंट है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हाल ही में हुई राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में कुल 25 प्रस्ताव पर मोहर लगी। और एग्जाम पर्पज से जो इंपॉर्टेंट है, जहां से आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जा सकते हैं, उसका यहाँ पर संग्रह हमने इस वीडियो में किया है। तो सबसे पहला पॉइंट जो यहाँ पर हमने यहाँ दर्शाया है, तो इसके तहत पहला पॉइंट है कि मीठापुर में बनेगा मछली रिसर्च सेंटर। विस्तार से बात करें तो पटना के मीठापुर में मछली पालन के विकास के लिए मत्स्य अनुसंधान तथा मत्स्य प्रशिक्षण सह प्रसार केंद्र परिसर में चौवन दशमलव तीन पांच करोड़ रुपए की लागत से मत्स्य विकास भवन का निर्माण किया जाएगा। दरअसल यहाँ पर यानी कि पटना के मीठापुर में जो मत्स्य अनुसंधान एवं मत्स्य प्रशिक्षण सह प्रसार केंद्र है, इसी परिसर में ये मत्स्य विकास भवन का निर्माण होगा। हालांकि इस मत्स्य विकास भवन के बारे में यहाँ पर आप ये भी ध्यान रखिए, यह भवन मछली रिसर्च सेंटर के रूप में काम करेगा, जहां पर मछुआरों को भी प्रशिक्षण दिया जाएगा। हालांकि इन सब के अतिरिक्त कुछ और भी पॉइंट है जहां से एग्जाम में प्रश्न बन सकते हैं। दूसरे पॉइंट की बात करें तो देसी नस्ल की गाय, यानी कि वैसे नस्ल की गाय जो मूल रूप से भारत में पाए जाते हैं, जैसे कि साहिवाल, गिर, थारपारकर, तो ऐसे गाय की नस्ल या फिर गाय पालन पर मिलेगा अनुदान। इसको विस्तार से देखें तो इसके तहत दो व चार गायों के लिए समान वर्ग के लोगों को पचास फीसदी, जबकि एस सी, एस टी और अत्यंत पिछड़ा या फिर अति पिछड़ा वर्ग को पचहत्तर फीसदी अनुदान दिया जाएगा। और इसी तरह पचास, पचास नहीं बल्कि पंद्रह व बीस गायों की खरीद पर सबको चालीस फीसदी अनुदान दिया जाएगा। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। हालांकि ऐसी ही जानकारी कुछ समय पहले आई थिंक कल वाले वीडियो में, यानी कि जो पिछला वीडियो हमने चैनल पर अपलोड किया था, वहां पर दिया था जानकारी उत्तर प्रदेश से संबंधित कि उत्तर प्रदेश ने देसी गाय की खरीद पर चालीस हजार रुपया अनुदान देने की घोषणा की थी। आई होप कि आपको याद होगा। तो बिहार से संबंधित यहाँ पर है जो जानकारी, जो आंकड़े आपके समक्ष है, यहाँ से आपके एग्जाम में प्रश्न बन सकते हैं। और अगला पॉइंट है कि बागवानी मिशन की राशि बढ़ी। यहाँ पर जो कह सकते हैं अनुदान दिया जाता है उसकी राशि में इसमें इजाफा किया गया है। दरअसल बागवानी विकास कार्यक्रम के लिए राज्य योजना मद से मुख्यमंत्री बागवानी मिशन योजना के कार्यान्वयन के लिए कुल तैंतालीस दशमलव पांच नौ करोड़ की स्वीकृति दी गई, यानी कि कुल इतनी राशि को मंजूरी दिया गया है। और इसके तहत मिलने वाली अनुदान की राशि को 35 से 50 फीसदी से बढ़ाकर अब 50 से 75 फीसदी कर दिया गया है। तो इसमें कुल मिलाकर इतना इजाफा किया गया, ये भी आप ध्यान रखेंगे। हालांकि इसके अतिरिक्त एक और इंपॉर्टेंट है जहां से एग्जाम में प्रश्न बनेंगे। इसके अतिरिक्त चौथा पॉइंट है कि राज्य में आठ जिलों में बनेंगे आवासीय विद्यालय। दरअसल पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के अंतर्गत राज्य के आठ जिलों में वर्तमान समय में बिहार में अड़तीस जिले हैं, लेकिन अड़तीस जिलों के अंतर्गत आठ जिले जिनमें अररिया, अरवल, नवादा, मधुबनी, लखीसराय, वैशाली, कटिहार एवं सीतामढ़ी, तो इन आठ जिलों में 520 बेड वाले एक एक अन्य पिछड़ा वर्ग कन्या आवासीय प्लस टू उच्च विद्यालयों के भवन निर्माण के लिए प्रति विद्यालय छियालीस दशमलव तीन पाँच करोड़ रुपए की दर से कुल तीन सौ सत्तर दशमलव आठ दो करोड़ रुपए की राशि को मंजूरी दिया गया है। तो कुल आठ जिलों में जो आवासीय विद्यालय बनाया जाएगा, इसकी जो यहाँ पर जो बेड की संख्या होगी ये 520 बेड होगा और इसके लिए कुल राशि का जो आवंटन किया गया है, फिर जो मंजूरी दिया गया है, फिर जो इसमें लागत आएगी वो तीन सौ सत्तर दशमलव आठ दो करोड़ रुपए। हालांकि अगर हम देखें एक एक विद्यालय के दृष्टिकोण से या फिर एक एक आवासीय विद्यालय के दृष्टिकोण से तो कुल लागत आएगी छियालीस दशमलव तीन पाँच करोड़। तो ये सारी बातें अभी हाल ही में जो बिहार कैबिनेट की बैठक हुई मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में, वहां से निकलकर सामने आई है। यहां से आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जा सकते हैं। बहुत सारे लोग हमें कमेंट करते हैं कि सर आपका नोट्स हमें कहाँ से मिलेगा। तो करंट अफेयर्स सीरीज के या फिर इस सीरीज में आप जितने भी वीडियो देख रहे हैं इसका जो नोट्स तैयार होता है और जो मंथली स्पेशल हमारा PDF आता है वो सभी नोट्स आप BPSC Maker ऐप पर इस वाले कोर्स के तहत प्राप्त कर सकते हैं। इस कोर्स को BPSC Maker ऐप पर जाकर परचेज कीजिए, वहीं पर हमारा करंट अफेयर्स का सारा का सारा मटेरियल आपको मिल जाएगा। हालांकि इसी कोर्स में अभी अर्द्धवार्षिकी जो कि जनवरी से जून 2023 तक के प्रश्नों का संग्रह है, जिसमें बिहार राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय तीनों घटनाओं का समग्र विश्लेषण प्रस्तुत किया गया है, वो PDF भी इसी कोर्स में मंथली करंट अफेयर्स सेक्शन के तहत डाला गया है। आप वहां पर जाकर इसको परचेज कर सकते हैं। हालांकि इस इंडिविजुअल PDF का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी है, आप चाहें तो सिर्फ इस PDF को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में जहरीली व नकली शराब की पहचान के लिए बिहार सरकार ने कहां रसायन प्रशिक्षण या फिर परीक्षण केंद्र खोले जाने का निर्णय लिया है? तो नवीनतम घोषणा के आधार पर इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा बिहार के सहरसा जिले में यह रसायन परीक्षण केंद्र खोला जाएगा। तो विकल्प नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। दरअसल शराबबंदी को लेकर बहुत सारे प्रश्न एग्जाम में पहले भी पूछे गए हैं। हालांकि जो कॉमन रूप से जो प्रश्न बनते हैं एग्जाम में, बिहार में शराबबंदी कब लागू हुई थी, तो ऐसे में ये जानकारी ध्यान रखिए, बिहार में पूर्ण शराबबंदी 2016 अप्रैल महीने से लागू है, लेकिन इसके बावजूद भी राज्य में जहरीली व नकली शराब की बिक्री धड़ल्ले से हो रही है। आप सभी जानते भी हैं, आपके मोहल्ले में भी हर जगह आपको ये भी ध्यान रखना होगा कि राजधानी पटना जैसे जगह पे भी कई बार ट्रकों में भी मतलब कह सकते हैं करोड़ों का शराब कह सकते हैं जब्त किया गया, हमने जानकारी भी आपको दिया है। तो भले ही बिहार में शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी धड़ल्ले से शराब की बिक्री हो रही है। हालांकि इसको लेकर पुलिस और उत्पाद विभाग की टीमें लगातार कार्रवाई करके शराब जब्त कर रही है, लेकिन जब्ती के बाद सबसे बड़ी समस्या यह आती है कि शराब असली है या फिर नकली, इसकी पहचान करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। दरअसल यहाँ पर सवाल ये भी उठता है कि इस प्रकार की पहचान क्यों करना है, ये शराब असली है या फिर नकली। तो आप इस बात को समझिए कि बिहार में आप लोगों ने देखा होगा न्यूज चैनल या फिर टीवी अखबार आदि में जिस प्रकार से न्यूज चलती है कि बिहार में फलाना जगह पर शराब पीने से कुछ लोगों की मौत हो गई। दरअसल मौत जो होती है या फिर जो इस प्रकार की घटनाएं होती है, तो इस घटना के आरोपी को पकड़ने के लिए या फिर इसमें संलग्न जितने भी लोग हैं उन्हें सजा दिलाने के लिए इस प्रकार की जांच आवश्यक होती है। तो जांच के बाद ही पता चल पाती है कि ये शराब असली है या फिर नकली, जिसके बाद ही आरोपियों को सजा दिया जा सकता है या फिर दिया जाता है। हालांकि इस तरह का केंद्र या फिर जो इस प्रकार का परीक्षण केंद्र है वो बिहार में कम है, जिस वजह से रिपोर्ट आने में देरी होती है। तो इसका जो कह सकते हैं एक प्रकार से निपटारा है या फिर इससे संबंधित जो मामले हैं उसे सुलझाने में थोड़ा सा वक्त लग जाता है। इसी कमी को दूर करने के लिए अभी हाल ही में बिहार सरकार ने इस तरह की पहल की है। वही सारी चीजों के बारे में यहाँ पर विस्तार से लिखा गया है। दरअसल जिससे जब्त शराब की जांच की रिपोर्ट जो है जल्दी नहीं मिल पाने से दोषियों के खिलाफ कार्रवाई में भी देरी होती है। तो इन समस्याओं से निजात पाने के लिए सहरसा में रसायन परीक्षण केंद्र खोला जाएगा, जहां शराब की जांच की जाएगी। ये आप ध्यान रखेंगे। हालांकि इस तरह के जांच केंद्र वर्तमान में पटना में कार्यरत है। तो ये तीसरा प्रश्न है कि विश्व आर्थिक मंच यानी कि डब्ल्यू ई एफ अर्थात वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा हाल ही में जारी एनर्जी ट्रांजिशन सूचकांक यानी कि ऊर्जा संचरण सूचकांक में भारत कौन से या फिर भारत को कौन से स्थान पर रखा गया है। तो इस रिपोर्ट के आधार पर भारत के संदर्भ में बात करें तो भारत को सड़सठवें स्थान पर रखा गया। तो विकल्प नंबर सी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। दरअसल यहाँ पर आपको जानकारी दे दूं कि विश्व आर्थिक मंच यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा हाल ही में एनर्जी ट्रांजिशन सूचकांक यानी कि ऊर्जा संचरण सूचकांक जारी किया गया और इस सूचकांक के आधार पर हम बात करें तो 120 देशों की सूची में स्वीडन शीर्ष पर रहा और उसके बाद क्रमशः डेनमार्क, नॉर्वे, फिनलैंड और स्विट्जरलैंड रहा। यानी कि कहने का सेंस यहाँ पर यह है कि इस 120 देशों की सूची में जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा जारी किया गया ये ऊर्जा संचरण सूचकांक, इसमें स्वीडन पहले स्थान पर रहा, दूसरे स्थान पर डेनमार्क और तीसरे स्थान पर नॉर्वे। तो इन तीन शीर्ष देशों के बारे में यहाँ से आपको ध्यान रखना है। भारत के दृष्टिकोण से बात करें तो वैश्विक स्तर पर इस सूचकांक में भारत को सड़सठवें स्थान पर रखा गया। 120 देशों की सूची में भारत इस सूचकांक में सड़सठवें स्थान पर है। हालांकि यहाँ पर हम बात करें विश्व आर्थिक मंच की, तो विश्व आर्थिक मंच स्विट्जरलैंड में स्थित एक गैर लाभकारी संस्था है। इसकी स्थापना हुई थी 1971 अर्थात 1971 में। और आपको यहाँ पर यह ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, हमने जानकारी दिया था कि विश्व आर्थिक मंच की बैठक इस वर्ष 16 जनवरी से 20 जनवरी 2023 तक स्विट्जरलैंड के दावोस में आयोजित किया गया। तो ये इसका नवीनतम बैठक था जो कि 16 जनवरी से 20 जनवरी 2023 तक स्विट्जरलैंड के दावोस में आयोजित किया गया था। तो ये सारी बातें यहाँ से नोट करेंगे। नेक्स्ट चौथा प्रश्न भी अति महत्वपूर्ण है। प्रश्न है कि किस देश ने हाल ही में गूगल की मूल कंपनी अल्फाबेट इंक पर सैंतालीस मिलियन डॉलर का जुर्माना लगाया है। तो गूगल की जो पेरेंट कंपनी है अल्फाबेट इंक, इस पर अभी हाल ही में रूस सरकार ने सैंतालीस मिलियन डॉलर का जुर्माना लगाया, अर्थात विकल्प नंबर बी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा।
इसी चीज को यहाँ पर विस्तार से लिखा गया कि हाल ही में गूगल की मूल कंपनी अल्फाबेट इंक पर रूस ने सैंतालीस मिलियन डॉलर का जुर्माना लगाया गया। ये आंकड़े यहाँ से आप ध्यान रखेंगे। गूगल की पेरेंट कंपनी अल्फाबेट इनकॉर्पोरेटेड है, जिसके वर्तमान सीईओ भारतीय मूल के सुंदर पिचाई। अब यहाँ पे अगर हम बात करें इस गूगल की पेरेंट कंपनी अल्फाबेट के बारे में, तो अल्फाबेट वर्तमान में लगभग 200 कंपनियों का संचालन करती है, जिसमें से गूगल भी एक है और इस कंपनी के फाउंडर लैरी पेज और सेर्गेई ब्रिन है। आपको यहाँ पर ये ध्यान रखना है, गूगल या फिर अल्फाबेट जो कंपनी है ये अमेरिका की कंपनी है। यहाँ पर अल्फाबेट के अंतर्गत जो हमने आपको जानकारी दिया 200 से अधिक कंपनियां इसके तहत संचालित है। हालांकि कुछ चीजों की जानकारी यहाँ पर दर्शाई गई है, तो ये आप ध्यान रखेंगे। गूगल जो है ये अल्फाबेट की एक सहायक कंपनी है, मूल जो कंपनी है वो है अल्फाबेट, ये आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। और इसका जो हेडक्वार्टर है ये मेनलो पार्क अमेरिका में, तो ये भी ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पर हम चलते हैं अगले पॉइंट पर। गूगल की स्थापना की बात करें तो गूगल की स्थापना जो वित्तीय सितंबर उन्नीस सौ अंठानवे में किया गया था। और अगला पॉइंट है, हालांकि गूगल के पुनर्गठन के माध्यम से अल्फाबेट की स्थापना हुई थी 2 अक्टूबर 2015 को। अल्फाबेट जो अस्तित्व में आया था गूगल के पुनर्गठन के माध्यम से ये स्थापित हुआ था 2 अक्टूबर 2015 को। तो यहां से भी आपको जानकारी ध्यान रखना है। फिलहाल यहां पर अब हम बढ़ेंगे आगे और चलते हैं पांचवें प्रश्न पे। पांचवा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस शहर में 3 से 4 जुलाई 2023 को दो दिवसीय स्टार्टअप 20 शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा? तो 3 से 4 जुलाई 2023 को दो दिवसीय स्टार्टअप 20 शिखर सम्मेलन का जो आयोजन है ये हरियाणा के गुरुग्राम में किया जाएगा। विकल्प नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। यहाँ पर मैं आपको जानकारी विस्तार पूर्वक देने वाला हूँ। जैसे कि पहला पॉइंट है कि भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के तहत शिखर सम्मेलन की अटल इनोवेशन मिशन के स्टार्टअप 20 शिखर सम्मेलन हरियाणा के गुरुग्राम में 3 से 4 जुलाई 2023 तक आयोजित होगी। आपको ध्यान रखना कि वर्तमान में जो जी ट्वेंटी की अध्यक्षता है ये भारत के पास है। इसी के तहत अभी हाल ही में स्टार्टअप 20 शिखर सम्मेलन का आयोजन हरियाणा के गुरुग्राम में 3 से 4 जुलाई यानी कि दो दिवसीय सम्मेलन 2023 का आयोजन यहाँ पर किया जाएगा। अगला पॉइंट है कि हालांकि हाल ही में 22 से 23 जून 2023 को पटना में श्रम 20 अर्थात एल ट्वेंटी की बैठक आयोजित की गई थी। आपको हमने विस्तार पूर्वक जानकारी दिया था। रिवीजन पर्पज से यहाँ पर हम इसे पुनः देखेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ जानकारी और भी है उसे देख लेते हैं। जैसे कि इंडोनेशिया के बाली में आयोजित सत्रहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत को सौंपी गई थी। सत्रहवां जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ था ये इंडोनेशिया के बाली में आयोजित हुआ था। इंडोनेशिया के राष्ट्रपति जोको विडोडो ने भारत को अगले एक वर्ष की अवधि के लिए जी ट्वेंटी की कमान सौंपी है, यानी कि जी ट्वेंटी का जो भी कार्य उद्देश्य है उसको एक वर्ष के लिए भारत आगे लेकर जाएगा, ये यहाँ से ध्यान रखेंगे। और भारत 1 दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक इस प्रतिष्ठित समूह की अध्यक्षता कर रहा है, यानी कि इस अवधि के लिए, अर्थात यहाँ पर आप ये भी ध्यान रख सकते हैं कि 30 नवंबर 2023 तक के लिए भारत के पास जी ट्वेंटी की अध्यक्षता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए हो सकता है। अगला पॉइंट है कि जी ट्वेंटी की अध्यक्षता 2021 में इटली द्वारा, जबकि नवंबर 2022 में इंडोनेशिया द्वारा किया गया था। यहाँ पर एक चीज आप ये ध्यान रखेंगे, 2021 में जो इटली में जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ, ये इसका सोलहवां संस्करण था, ये आप यहाँ से ध्यान रखेंगे। जबकि वहीं पर इंडोनेशिया में जो आयोजित हुआ था ये इसका सत्रहवां संस्करण था और सत्रहवें संस्करण के थीम के बारे में हमने आपको जानकारी दिया था, रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर, ये इसका निर्धारित थीम था। हालांकि इन सब के अतिरिक्त जो चर्चा यहाँ पर हमने किया पटना में अभी हाल ही में श्रम ट्वेंटी की जो बैठक आयोजित हुई जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के तहत, उसको यहाँ पर आप पुनः से देख सकते हैं। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी जरूर ले लीजिए। इसके आयोजन की बात करें तो इसका आयोजन अभी हाल ही में पटना बिहार में भारत की जी ट्वेंटी के अध्यक्षता के तहत किया गया। आयोजन तिथि की बात करें तो 22 से 23 जून 2023 ये दो दिवसीय इसका आयोजन था। आयोजन स्थल सम्राट अशोक कन्वेंशन सेंटर के ज्ञान भवन और बापू सभागार में, ये दोनों स्थान सम्राट अशोक कन्वेंशन सेंटर में है जो कि पटना के उत्तरी गांधी मैदान साइड में है, यहीं पर इसका आयोजन किया गया था। और इसका उद्घाटन राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर जो कि बिहार के इकतालीसवें राज्यपाल हैं, इनके द्वारा किया गया। और इस सम्मेलन के थीम की बात करें तो एक परिवार और एक भविष्य, इस पर यह आधारित था। तो इतनी सारी जानकारी श्रम ट्वेंटी अर्थात लेबर ट्वेंटी या फिर एल ट्वेंटी से संबंधित है, जो कि भारत की अध्यक्षता के तहत पटना बिहार में आयोजित हुआ था। यहाँ से प्रश्न एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। क्योंकि यहाँ पर हमने चर्चा किया इसके आयोजन स्थल की, सम्राट अशोक कन्वेंशन सेंटर के ज्ञान भवन और बापू सभागार में अभी हाल ही में इसका आयोजन किया गया। तो इसी से संबंधित ये वाला पॉइंट है कि फरवरी 2018 में सम्राट अशोक कन्वेंशन केंद्र पटना ने भारत में सर्वश्रेष्ठ निर्माण परियोजनाओं के लिए दसवां विश्वकर्मा उपलब्धि पुरस्कार जीता था। हालांकि केंद्र द्वारा इसकी आधारशिला या फिर इसके निर्माण की जो आधारशिला रखी गई थी ये 8 फरवरी 2014 को रखी गई थी। 2018 में दसवां विश्वकर्मा उपलब्धि पुरस्कार से इसे कह सकते हैं सम्राट अशोक कन्वेंशन सेंटर को सम्मानित किया गया। हालांकि यहाँ पर हमने विश्वकर्मा अवार्ड की चर्चा किया, वो भी हम जानेंगे, लेकिन उससे पहले ये बता दूं, आप जो यहाँ पर दो स्वास्तिक के बीच में ये जो देख रहे हैं ये स्वास्तिक है और दो स्वास्तिक के बीच में जो ये बोधि वृक्ष है ये बिहार का राजकीय चिन्ह है। तो यहाँ से एक प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि बिहार का राजकीय चिन्ह क्या है, तो सिर्फ और सिर्फ आप लोग बोधि वृक्ष नहीं बोलेंगे, बल्कि ये बोलेंगे कि दो स्वास्तिक के बीच में बोधि वृक्ष ये होता है बिहार का राजकीय चिन्ह या फिर ये बिहार के राजकीय चिन्ह को इंगित करता है। तो ये सारी जानकारी यहाँ से ध्यान रखेंगे। क्योंकि यहाँ पर हमने अब चर्चा किया विश्वकर्मा अवार्ड की, तो कुछ समय पहले हमने आपको जानकारी दिया था चौदहवें विश्वकर्मा अवार्ड के बारे में। तो अभी हाल ही में अंजुमन इस्लामिया हॉल के गुणवत्तापूर्ण नवीनीकरण के लिए बिहार राज्य भवन निर्माण निगम लिमिटेड को चौदहवां विश्वकर्मा अवार्ड से सम्मानित किया गया। ये आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। अंजुमन इस्लामिया हॉल के बारे में कई बार हमने देखा है कि आपके BPSC एग्जाम में प्रश्न बना है। दरअसल अंजुमन इस्लामिया हॉल की बात करें तो पटना में अशोक राजपथ पर यह अवस्थित है। इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ पचासी में। अब यहाँ पर अठारह सौ पचासी ईस्वी को देख रहे हैं तो ये वही ईस्वी है जिस वर्ष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना हुई थी। ये चीजें यहाँ से आपको नोट करना है। हमारा अगला पॉइंट है कि वर्ष 1921 में गंगा शरण सिन्हा, राम वृक्ष मणिपुरी और रमानंद मिश्रा आदि ने मिलकर बिहार सोशलिस्ट पार्टी नामक एक संगठन स्थापित किया था। बिहार सोशलिस्ट पार्टी नामक एक संगठन स्थापित किया था। हालांकि औपचारिक स्थापना को लेकर एग्जाम में प्रश्न बनते हैं कि बिहार सोशलिस्ट पार्टी की औपचारिक स्थापना कब और कहां हुई थी। हालांकि इसकी स्थापना तो 1921 में हुई थी, लेकिन अगर प्रश्न पूछा जाए औपचारिक स्थापना को लेकर तो 1934 में पटना के अंजुमन इस्लामिया हॉल में बिहार सोशलिस्ट पार्टी की औपचारिक स्थापना हुई थी। तो अगर यहां से प्रश्न बने तो विकल्पों के आधार पर प्रश्न का आप राइट आंसर चुनेंगे। हालांकि आपको यहाँ पर यह भी जानकारी दूं, ये जो ईस्वी आप देख रहे हैं 1934, तो 1934 वो ईस्वी है या फिर वो कह सकते हैं वर्ष है जब बिहार के इतिहास में सबसे बड़ा भूकंप आया था। इसको लेकर कई सारी जानकारी हमने कई बार आपको दिया है। फिलहाल यहाँ पर हम इसे स्किप करते हुए चलते हैं कुछ और फैक्ट की ओर। जैसे हमने यहाँ पर चर्चा किया जी ट्वेंटी के बारे में, तो जी ट्वेंटी के बारे में वही सारी जानकारी यहाँ पर आपके समक्ष रखा गया है। निश्चित तौर पर यहाँ से प्रश्न बनेंगे। हालांकि आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हमने आपको जानकारी ऑलरेडी दे दिया, इसलिए हम इसे स्किप करते हुए चलते हैं अगले प्रश्न पे। छठा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कहाँ हाल ही में हेमिस महोत्सव का आयोजन किया गया? तो अभी हाल ही में हेमिस महोत्सव का आयोजन किया गया लद्दाख में, यानी कि विकल्प नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। वर्तमान समय में भारत में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश है, तो इन्हीं 8 केंद्र शासित प्रदेश में से लद्दाख भी एक ही केंद्र शासित प्रदेश है। तो अभी हाल ही में इसका जो आयोजन हुआ हेमिस महोत्सव का, ये लद्दाख में हुआ है। अब यहाँ पर इसके बारे में विस्तार से बात करेंगे, ये आखिर है क्या। तो सबसे पहला पॉइंट है कि 2 दिवसीय हेमिस महोत्सव या फिर फेस्टिवल का जो आयोजन है ये 28 और 29 जून 2023 को लद्दाख में किया गया। दरअसल हेमिस महोत्सव लद्दाख में बौद्ध धर्म के अनुयायियों द्वारा मनाया जाने वाला एक प्रमुख त्योहार है। ये आप यहाँ से ध्यान रखेंगे, ये बौद्ध धर्म से संबंधित है और इस दौरान लद्दाख में बौद्ध धर्म या फिर बौद्ध मठों के धार्मिक अध्ययन और ध्यान की गतिविधियों को बढ़ावा दिया जाता है, जिसको लेकर इसका आयोजन किया जाता है प्रत्येक वर्ष। और इसके अतिरिक्त लद्दाख से संबंधित कुछ और भी फैक्ट की बात करें तो हाल ही में 11 मई 2023 को विश्व शांति और खुशी के लिए मोनलम चेनमो, जो कि सामूहिक प्रार्थना महोत्सव है, ये लद्दाख के राजधानी लेह में आयोजित किया गया था। ये यहाँ से आपको ध्यान रखना है। 11 मई 2023 को मोनलम चेनमो, जो कि सामूहिक प्रार्थना महोत्सव है, इसकी शुरुआत या फिर इसका जो आयोजन हुआ था ये लद्दाख के लेह में किया गया। और इसके अतिरिक्त एक और है लोसर महोत्सव, जो कि यहाँ पर नया साल के रूप में मनाया जाता है, जो कि लद्दाख में तिब्बती बौद्ध धर्म द्वारा मनाया जाने वाला एक पारंपरिक त्योहार है और ये नए साल के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। इस त्योहार का नाम है लोसर महोत्सव। ये सारी जानकारी यहाँ से नोट करेंगे, क्योंकि हमने यहाँ पर अभी चर्चा किया बौद्ध धर्म के बारे में। तो बौद्ध धर्म से संबंधित हमने देखा है कई बार आपके एग्जाम में प्रश्न बने हैं, खास करके बौद्ध धर्म, जैन धर्म, इस तरह के जो तथ्य हैं या फिर इस तरह के जो टॉपिक हैं, यहाँ से कॉमन रूप से आपके BPSC एग्जाम में प्रश्न बनते हैं। तो इसके तहत अगर हम बौद्ध धर्म की बात करें तो बौद्ध धर्म के तहत जो चार बौद्ध संगतियां आयोजित हुई, यहाँ से आपके एग्जाम में प्रश्न बन सकते हैं। तो इसके तहत मैं आपको जानकारी दे दूं, प्रथम बौद्ध संगति जो आयोजित हुई ये तिथि थी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व और ये राजगिरी में आयोजित हुई थी और अजात शत्रु के शासनकाल में इसके अध्यक्ष थे महाकश्यप। जबकि द्वितीय बौद्ध संगति की बात करें तो तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में वैशाली में आयोजित हुई कालाशोक के शासनकाल में और इसके अध्यक्ष थे सावक मेर।
तृतीय बौद्ध संगति से संबंधित प्रश्न बहुत बार पूछे गए, ये कुछ ज्यादा ही बार पूछा गया है। तो इसकी जो मतलब कह सकते हैं आयोजन था ये दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में हुआ था पाटलिपुत्र में अशोक के शासनकाल में, और इसके अध्यक्ष थे मोगलीपुत्तिस। जबकि चौथे बौद्ध संगति की बात करें तो ये बहत्तर ईस्वी में आयोजित हुआ कुंडलवन कश्मीर में, जो कि कनिष्क के शासनकाल में आयोजित हुआ था, और इसके अध्यक्ष थे वसुमित्र। ये पहली ऐसी बौद्ध संगति थी जिसमें अध्यक्ष के अतिरिक्त उपाध्यक्ष पद का भी सृजन किया गया था, यानी कि इस बौद्ध संगति में जो अध्यक्ष वसुमित्र थे और इसके अतिरिक्त उपाध्यक्ष थे अश्वघोष। तो ये आपको ध्यान रखना है। कुषाण वंश के शासक थे कनिष्क, यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं। तो बौद्ध संगति को लेकर जो भी प्रश्न एग्जाम में पूछे जा सकते हैं वो वर्णन यहाँ पर हमने आपके समक्ष किया। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिए। फिलहाल यहाँ पर हम अब आगे बढ़ेंगे, लेकिन लद्दाख से संबंधित कुछ और भी जानकारी हमने आपको दिया था उसको भी यहाँ पर हम देख लेते हैं रिवीजन पर्पज से। जैसे कि सतत पर्वतीय विकास शिखर सम्मेलन 11 10 से 12 अक्टूबर 2022 तक लेह लद्दाख में आयोजित किया गया। इसके अतिरिक्त हाल ही में लद्दाख के लेह में ग्रीन हाइड्रोजन परिवहन योजना के पायलट प्रोजेक्ट का शिलान्यास किया गया। साथ ही साथ लेह में भारत के सबसे ऊंचाई पर स्थित फुटबॉल स्टेडियम बनाया गया जिसकी ऊंचाई है ग्यारह हजार फीट। तो लेह से संबंधित ये तीनों फैक्ट यहाँ से आप ध्यान रखेंगे। चलिए अब यहाँ पर हम चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला हमारा सातवां प्रश्न है कि किस देश ने हाल ही में विदेशी श्रमिकों के लिए डिजिटल खाना बदोश रणनीति शुरू किया है। तो हाल ही में इस तरह का जो पहल किया गया है विदेशी श्रमिकों के लिए, तो इसका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर ए, यानी कि कनाडा सरकार के द्वारा इस तरह का पहल किया गया। तो विकल्प नंबर ए यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। तो कनाडा सरकार ने हाल ही में डिजिटल खानाबदोश रणनीति शुरू किया है और इस रणनीति की बात करें तो यह रणनीति विदेशी श्रमिकों को कनाडा में नौकरी तलाशने के लिए छह माह की एक अस्थायी व्यवस्था प्रदान करेगी। यानी कि नौकरी की जो तलाश में जो भी श्रमिक यहाँ पर आएंगे उन्हें छह माह की एक अस्थायी रहने की व्यवस्था प्रदान किया जाएगा इस डिजिटल खानाबदोश रणनीति के तहत। ये यहाँ से आपको ध्यान रखना है। और चूंकि बात हुई यहाँ पर कनाडा की, तो वर्तमान में भारत में या फिर वर्तमान में कनाडा में जो भारतीय राजदूत हैं वे हैं संजय कुमार वर्मा। तो ये यहाँ से आपको ध्यान रखना है। भारतीय दूत जो कि कनाडा में कार्यरत हैं उनका नाम है संजय कुमार वर्मा। अब अतिरिक्त फैक्ट की बात करें तो हाल ही में हमने आपको जानकारी दिया था पैरा बैडमिंटन अंतर्राष्ट्रीय 2023 प्रतियोगिता के बारे में। इसका आयोजन हाल ही में कनाडा की राजधानी ओटावा में किया गया और इस प्रतियोगिता में पैरा बैडमिंटन खिलाड़ी प्रमोद भगत ने एकल स्पर्धा में रजत यानी कि सिल्वर मेडल हासिल किया था। साथ ही युगल प्रतिस्पर्धाओं के तहत युगल पुरुष, पुरुष युगल और मिश्रित युगल में इन्होंने दो कांस्य पदक अपने नाम किया। यानी कि कुल मिलाकर इस प्रतियोगिता में जो अभी हाल ही में कनाडा की राजधानी ओटावा में आयोजित हुआ, तो प्रमोद भगत ने इसमें एक सिल्वर मेडल और दो ब्रॉन्ज मेडल यानी कि कुल तीन पदक अपने नाम किया। क्योंकि यहाँ पर प्रमोद भगत की बात हुई तो प्रमोद भगत बिहार से संबंधित है। ऐसे में आपको ध्यान रखना है कि प्रमोद भगत मूल रूप से बिहार के वैशाली जिले के रहने वाले हैं, हालांकि मौजूदा समय में वे उड़ीसा की तरफ से खेलते हैं। तो यहाँ पर ये कंफ्यूजन ना हो, जिस वजह से हमने पुनः शामिल किया।
भले ही वे मूल रूप से बिहार के वैशाली के हैं, लेकिन वे मौजूदा समय में उड़ीसा की तरफ से खेलते हैं। एक अगला पॉइंट है कि भारत सरकार ने उन्हें वर्ष 2019 में अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया था, यानी कि प्रमोद भगत को 2019 में भारत सरकार द्वारा अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट अब यहाँ पर हमारा अगला है आठवां प्रश्न। ये प्रश्न है कि हाल ही में लिखित पुस्तक रॉ हिटमैन के लेखक निम्न में से कौन है? तो दिए गए विकल्पों के आधार पर इसका राइट आंसर होगा एस हुसैन जैदी। इस पुस्तक के लेखक हैं, जिसके कवर पेज को आप यहाँ पर तस्वीर में भी देख सकते हैं। अब आपको यहाँ पर इसके बारे में विस्तार से जानकारी दे दूं कि पुस्तक रॉ हिटमैन के लेखक हैं एस हुसैन जैदी, जो कि हाल ही में खबरों में आया, जो कि हाल ही में लिखा गया है। इस पुस्तक की बात करें तो यह पुस्तक भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के एजेंट रहे लकी बिष्ट के जीवन पर आधारित है। यानी कि लकी बिष्ट इस पुस्तक की, लकी बिष्ट के जीवन के बारे में इस पुस्तक में विस्तार से दर्शाया गया है। इन्हीं पर यह आधारित है। इस पुस्तक की यही विषय वस्तु है जिस पर इसमें चर्चा किया गया। इस पुस्तक की बात करें तो इस पुस्तक को अमेरिकी पब्लिशर यानी कि जो अमेरिकी प्रकाशक कंपनी है साइमन शुस्टर, इसके द्वारा प्रकाशित किया गया है। अब यहाँ पर इसके अतिरिक्त हम लकी बिष्ट के बारे में कुछ और भी चीजों की बात करें तो लीमा उर्फ लकी बिष्ट, अर्थात इनका एक नाम है लीमा, लीमा का अगर भी इन्हें संबोधित किया जाता है। तो लीमा उर्फ लकी बिष्ट गुजरात के तत्कालीन मुख्यमंत्री रहे नरेंद्र मोदी, यानी कि नरेंद्र मोदी जब गुजरात के मुख्यमंत्री थे और साथ ही साथ अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा को भी वे सिक्योरिटी प्रदान कर चुके हैं, अर्थात लकी बिष्ट। यहाँ पर एक अहम जानकारी है कि उन्हें वर्ष 2009 में भारत के सर्वश्रेष्ठ एनएसजी कमांडो होने का पुरस्कार नरेंद्र मोदी द्वारा दिया गया था। तो ये सारी जानकारी आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। विकल्प नंबर ए में यहाँ पर हमने लिखा आमिर सुबहानी, जो कि वर्तमान में बिहार के मुख्य सचिव है। ये जानकारी आपको ध्यान होगा, हमने आपको बतलाया था, और वे बिहार के सिवान जिले के रहने वाले हैं। अब यहाँ पर चूंकि हमने पुस्तकों की चर्चा किया तो ऐसे में कुछ जानकारी है 2022 में जो भी प्रमुख पुस्तक लिखे गए जहां से आपके एग्जाम में प्रश्न बनेंगे वो सारी सूची हमने आपके समक्ष रखा है। जैसे कि नाउ यू ब्रीथ की लेखिका Rakhi Kapoor, the hero of Tiger Hill के लेखक कैप्टन योगेंद्र सिंह यादव, कश्मीर 370 के साथ और बात Jitendra Dixit, Hey Ram to Jai Shri Ram Anand Vardhan Singh, Tomb of Sand Geetanjali Shree, golden boy Neeraj Chopra इसके लेखक नवदीप सिंह गिल, बिरसा मुंडा जनजाति नायक इसके लेखक केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान और how to live your life इसके लेखक रस्किन बॉन्ड। तो ये सारे कुछ प्रमुख पुस्तकें हैं जहां से आपके एग्जाम में प्रश्न बन सकते हैं। अब यहाँ पर जो हमने आपको जानकारी दिया टॉम ऑफ सैंड जिसकी लेखिका है गीतांजलि श्री, दरअसल गीतांजलि श्री उत्तर प्रदेश की रहने वाली है। 2022 में इस पुस्तक को टॉम ऑफ सैंड यानी कि रेत की समाधि को तो 2022 में इस पुस्तक को अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इसका जो हिंदी वर्जन है इसका नाम है रेत की समाधि जिसकी लेखिका है गीतांजलि श्री। हालांकि इसका जो अंग्रेजी वर्जन है जिसके कवर पेज को आप यहाँ पर देख रहे हैं, इसकी जो कह सकते हैं इसका जो ट्रांसलेटर है उनका नाम डेजी रॉकवेल, इन्हीं के द्वारा इसे ट्रांसलेट किया गया है। तो ये चीजें यहाँ से आप ध्यान रखेंगे। फिलहाल चलते हैं अगले प्रश्न पे। हमारा नवा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किनकी याद में प्रत्येक वर्ष 1 जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सा दिवस यानी कि डॉक्टर्स डे मनाया जाता है या फिर नेशनल डॉक्टर्स डे मनाया जाता है।
तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा विकल्प नंबर ए, यानी कि विधान चंद्र राय, जिन्हें आप यहाँ पर इस तस्वीर में देख रहे हैं। अब आपको यहाँ पर जानकारी दे दूं कि भारत में प्रत्येक वर्ष 1 जुलाई को डॉक्टर विधान चंद्र राय की याद में उनकी जयंती और पुण्यतिथि के अवसर पर राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस मनाया जाता है। यहाँ पर हमने जयंती और पुण्यतिथि दोनों शब्द का प्रयोग किया है। दरअसल 1 जुलाई को ही इनका जन्म हुआ था अठारह में, और इसके अतिरिक्त अगर हम बात करें इनकी मृत्यु की, तो इनकी मृत्यु 1 जुलाई को ही हुई थी उन्नीस सौ बासठ में। तो 1 जुलाई को इनकी जन्म और मृत्यु दोनों हुई थी, जिस वजह से यहाँ पर हमने लिखा है कि जयंती और पुण्यतिथि के अवसर पर राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस मनाया जाता है इनकी याद में प्रत्येक वर्ष भारत में। अब यहाँ पर हमारा अगला पॉइंट है, डॉक्टर विधान चंद्र राय एक प्रख्यात चिकित्सक, शिक्षाविद, स्वतंत्रता सेनानी और राजनीतिज्ञ थे और वे भारत की आजादी के पश्चात पश्चिम बंगाल के पहले मुख्यमंत्री बने थे। अब यहाँ पर कुछ चीजें मैं आपको विस्तार से बताने वाला हूँ, ध्यानपूर्वक आप लोग सुनिएगा। आप लोग जानते हैं कि भारत को आजादी मिली अंग्रेजों की गुलामी से लगभग 200 वर्षों बाद वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में, लेकिन भारत में गणतंत्र लागू हुई थी वर्ष 1950 में। अब यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि आजादी के बाद भारत जो भी प्रांतों में बटा हुआ था, ऐसे में आपको इस बात का ध्यान रखना है कि प्रत्येक प्रांत में जो भी प्रमुख हुआ करते थे उन्हें कहा जाता था प्रीमियर, और कुछ समय इसे प्रधानमंत्री भी कहकर संबोधित किया गया। हालांकि बिहार के दृष्टिकोण से हम बात करें, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि बिहार के पहले मुख्यमंत्री कौन थे, तो डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह बिहार के पहले मुख्यमंत्री थे। और आप लोग ये भी जानते हैं कि आजादी के पश्चात भारत के जो प्रथम प्रधानमंत्री बने थे वे पंडित जवाहरलाल नेहरू बने थे। लेकिन यहाँ पर मैं ये आपको समझाना चाह रहा हूँ, जब भारत जो विभिन्न प्रांतों में बटा था, प्रांतों के जो प्रमुख हुआ करते थे उसे प्रधानमंत्री कहा जाता था। तो भारत जितने भी प्रांतों में बटा हुआ था, उन्नीस सौ सैंतीस की बात करें तो उन्नीस सौ सैंतीस में तो उन्नीस सौ सैंतीस की बात करें तो उन्नीस सौ सैंतीस में बिहार के पहले प्रधानमंत्री बने थे मोहम्मद यूनुस। और इस प्रकार से देखें, अगर भारत के विभिन्न प्रांतों की बात करें तो उस समय अगर कहा जाए इस दृष्टिकोण को ध्यान रखते हुए कि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री किसी भी प्रांत में जो बने थे वे कौन थे, तो वे मोहम्मद यूनुस थे, जो कि बिहार के प्रधानमंत्री बने थे। एक चीज यहाँ पर आपका क्लियर कर दूं, उन्नीस सौ सैंतीस से लेकर 1950 तक जब तक गणतंत्र लागू नहीं हुआ था, तो उन्नीस सौ सैंतीस से लेकर 1950 तक जो भी मतलब प्रमुख हुआ करते थे, जो प्रीमियर होते थे राज्यों के या फिर प्रांतों के, उन्हें प्रधानमंत्री कहकर ही संबोधित किया जाता था। ये चीजें यहाँ से आप ध्यान रखेंगे। प्रश्न में इस प्रकार से कुछ चीजें पूछकर आपको उलझाया जा सकता है। जो चीजें हमने आपको बतलाया उसे बारीकी से समझिएगा और अपनी कॉपी में जरूर नोट कीजिएगा। अब यहाँ पर हम चलते हैं अगले पॉइंट पे। इसी के तहत हमारा अगला पॉइंट है कि वर्ष 1961 में विधान चंद्र राय को भारत के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट पॉइंट है, इसके अतिरिक्त 1 जुलाई को राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस भी मनाया जाता है। और इसके अतिरिक्त आपको यह भी ध्यान रखना है कि 1 जुलाई 2017 को 2017 को 1 जुलाई को भारत में जीएसटी लागू हुआ था। हालांकि पहली बार पूरी दुनिया में जीएसटी लागू हुआ था उन्नीस में ये वो ईस्वी थी जब फ्रांस में जीएसटी लागू हुई थी। आपको यहाँ से ये ध्यान रखना है, फ्रांस में पहली बार उन्नीस सौ चौवन में जीएसटी लागू हुई थी। क्योंकि यहाँ पर हम बात कर रहे थे विधान चंद्र राय की, तो विधान चंद्र राय के बारे में एक जानकारी ये भी ध्यान रखिए कि बिहार के राजधानी पटना के बांकीपुर में उनका जन्म हुआ था और 1948 से उन्नीस सौ बासठ तक 14 साल तक वे पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री रहे थे। 1961 में उन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। तो ये सारी जानकारी यहाँ से आपको ध्यान रखना है। विधान चंद्र राय मूल रूप से इनका जो जन्म हुआ था ये बांकीपुर पटना में ही हुआ था। और बांकीपुर पटना के बारे में अभी हमने पहले प्रश्न में जानकारी दिया कि यहाँ पर यानी कि बांकीपुर पटना में मछली रिसर्च सेंटर का निर्माण होगा, जहां पर मछुआरों को भी या फिर राज्य के मछुआरों को भी प्रशिक्षण दिया जाएगा। तो ये सारी कुछ बातें हैं जो यहाँ पर ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पर देखिए हमने चर्चा किया नागरिक पुरस्कारों की, जो कि भारत का जो सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार ये भारत रत्न है। लेकिन इसके अतिरिक्त जो तीन पद्म पुरस्कार हैं वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। 2023 में जो पद्म पुरस्कारों की घोषणा हुई पूरे भारत से जो 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो इसके तहत कुल मिलाकर 106 हस्तियों को इन पद्म पुरस्कारों से सम्मानित किया गया। इन 106 पद्म पुरस्कारों के तहत पद्म भूषण की बात करें तो 6, पद्म भूषण की बात करें तो 9 और इक्यानवे पद्मश्री, यानी कि पद्म भूषण भारत का दूसरा सर्वोच्च सम्मान है, इनसे 6 लोगों को सम्मानित किया गया। पद्म भूषण के तहत 9 लोगों को, और जो कि भारत का ये तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। पद्मश्री जो कि भारत का चौथा सर्वोच्च सम्मान है, इसके तहत कुल इक्यानवे लोगों को सम्मानित किया गया। और बिहार के संदर्भ में आपको ये ध्यान रखना है, 2023 के लिए बिहार के तीन हस्तियों को या फिर तीन लोगों को यह सम्मान दिया गया। श्रीमती सुभद्रा देवी कला के लिए, श्री आनंद कुमार शिक्षा के लिए, श्री कपिल देव प्रसाद कला के लिए। तो इन तीनों को 2023 के लिए पद्मश्री पुरस्कार मिला है बिहार से। पद्मश्री पुरस्कार की बात करें तो 1961 में सामाजिक कार्य के लिए अमाल शाह को पहली बार दिया गया था पद्मश्री। बिहार की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं। बिहार के संदर्भ में आपको ध्यान रखना है, बिहार के पहले व्यक्ति थे अमाल शाह, जिन्हें वर्ष 1961 में सामाजिक कार्य के लिए ये पद्मश्री पुरस्कार दिया गया था। हालांकि अब तक की प्राप्त जानकारी के आधार पर कुल 77 बिहारियों को पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है। तो ये सारी बातें नोट करने लायक है। नेक्स्ट दसवां प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य की अमरोहा ढोलक को जीआई टैग दिया गया है? तो अमरोहा ढोलक जो संबंधित है ये उत्तर प्रदेश से संबंधित है। अभी हाल ही में इसे जीआई टैग दिया गया। तो विकल्प नंबर बी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको जानकारी दे दूं कि हाल ही में उत्तर प्रदेश की अमरोहा की ढोलक को जीआई टैग दिया गया। हालांकि इसके लिए अक्टूबर 2019 में ही आवेदन किया गया था। तो लंबे समय के बाद अभी हाल ही में अमरोहा ढोलक को जीआई टैग दिया गया है। किसी वस्तु को जो जीआई टैग मिलता है ये 10 वर्ष की अवधि के लिए दिया जाता है और ये जो जीआई टैग मिलता है किसी वस्तु को उनसे संबंधित जो भी भौगोलिक क्षेत्र होते हैं या फिर जो राज्य होते हैं उन्हें दिया जाता है। हालांकि यहाँ पर आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि 10 वर्ष के पश्चात इसका रजिस्ट्रेशन करके पुनः से जीआई टैग प्राप्त किया जा सकता है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर यह भी है कि जीआई टैग रजिस्ट्री का जो मुख्यालय है ये तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई में है। चूंकि यहाँ पर बिहार के जीआई टैग उत्पादों की बात हुई तो बिहार को अब तक तीन कैटेगरी में जीआई टैग मिला है। एक तो खाद्य पदार्थ, दूसरा हस्तकला और तीसरा कृषि कैटेगरी में। तो अभी हाल ही में मिथिला मखाना को भी जीआई टैग मिला है। इसके बाद आपको ध्यान रखना छठा उत्पाद बना जो कृषि कैटेगरी में यह मरचा चावल है। पांचवा उत्पाद कृषि कैटेगरी में यह है मिथिला मखाना।
हालांकि यहाँ पर इसके अतिरिक्त जो भी चीजें आप देख रहे हैं ये बिहार से ही संबंधित है, बिहार के उत्पाद हैं जिन्हें जीआई टैग मिला है। जीआई टैग को लेकर कई सारी कंप्लीट जानकारी हमने पहले भी आपको दिया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं। किसी वस्तु को जो जीआई टैग मिलता है इससे उसकी इंटरनेशनल मार्केटिंग आसान होती है, यानी कि इंटरनेशनल लेवल पर उन्हें एक अलग पहचान मिलती है जिससे उसकी जो मार्केटिंग है वो आसान हो जाती है। और किसी वस्तु या उत्पाद को जो जीआई टैग दिया जाता है ये 1999 के एक्ट के आधार पर ही उसे जीआई टैग मिलता है। नेक्स्ट अब यहाँ पर हम चलते हैं अगले ग्यारहवें प्रश्न पे। ये प्रश्न है कि हाल ही में सत्रहवीं भारतीय सहकारी कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन अभी हाल ही में नई दिल्ली में किया गया। विकल्प नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। सत्रहवीं भारतीय सहकारी कांग्रेस यानी कि इंडियन कोऑपरेटिव कांग्रेस का आयोजन हाल ही में एक से दो जुलाई 2023 को नई दिल्ली में किया गया, जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया। इस सम्मेलन में 10 देशों से या फिर 10 देशों के 25 से ज्यादा प्रतिनिधियों ने भाग लिया। ये यहाँ पर ध्यान रखेंगे, ये इसका सत्रहवां संस्करण था जो कि नई दिल्ली में आयोजित किया गया और इसका उद्घाटन किया गया नरेंद्र मोदी के द्वारा। बारहवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने हाल ही में हिंदुस्तान यूनिलीवर के एमडी और सीईओ के रूप में पदभार ग्रहण किया है? इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि रोहित जावा। आप यहाँ पर इन्हें इस तस्वीर में भी देख सकते हैं। आप लोग डेली यूज में लगभग जितनी भी चीजों का इस्तेमाल करते हैं उनमें से तकरीबन 70% जो चीजें होती है डेली यूज में इस्तेमाल होने वाली वो लगभग हिंदुस्तान यूनिलीवर कंपनी का ही होता है। आप लोग देखते होंगे कंपनी की जो प्रोडक्ट होती है उसके पीछे इस तरह का लोगो रहता है। ये चीजें ध्यान रखिए। जो प्रमुख एक उत्पाद है आप लोग जानते हैं हॉर्लिक्स है, ये भी हिंदुस्तान यूनिलीवर का ही प्रोडक्ट है। ये सारी बातें यहाँ से ध्यान रखिए। और जो PDF रिसेंटली लॉन्च हुआ है, आप चाहें तो इस PDF को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर खरीद सकते हैं, या फिर जो कोर्स है करंट अफेयर्स वाला कोर्स या फिर BPSC वाला कोर्स, आप वहां से भी इसको प्राप्त कर सकते हैं। करंट अफेयर्स वाले कोर्स या BPSC वाले कोर्स में जो मंथली करंट अफेयर्स का सेक्शन है वहां पर इसे डाला गया है। तो निश्चित तौर पर यह आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। ये हिंदी भाषा में आपके लिए उपलब्ध है। तकरीबन 1000 से अधिक प्रश्नों का समग्र विश्लेषण इसमें प्रस्तुत किया गया है जो कि आपकी तैयारी को बेहतर बनाएगा। चलिए अब यहाँ पर हम चलते हैं आज के इस वीडियो के प्रश्न की ओर। आज के इस वीडियो का हमारा प्रश्न है कि हाल ही में बिहार की राजधानी पटना में कहा मिलेट या फिर बाजरा अर्थात मोटे अनाज महोत्सव का आयोजन किया गया। हाल ही में अनुराग वर्मा को पंजाब का नया मुख्य सचिव नियुक्त किया गया। बताएं कि वर्तमान में बिहार के मुख्य सचिव कौन है। इसकी जानकारी इस वाले वीडियो में भी हमने थोड़ी देर पहले दिया था। तीसरा प्रश्न है कि नवीनतम घोषणा के अनुसार किस देश में फीफा अंडर 17 विश्व कप 2023 प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। कंप्लीट जानकारी ऑलरेडी हमने आपको दिया है, कमेंट बॉक्स में जाइए और नंबर के साथ वहां पर इसका आंसर लिखिए। और दोस्तों अगर आपको लगे कि इस वीडियो श्रृंखला से आपकी हेल्प हुई होगी या फिर हो रही है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिए। आज की इस वीडियो का मैं आपको टारगेट दे रहा हूँ 900 लाइक। अगर आपको लगे कि वीडियो हेल्पफुल रही तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।